तो आज हम आपको बताएंगे किस तरह से आप अपने लैपटॉप में ओरिजिनल विंडोज़ को बिल्कुल फ्री में जो है इंस्टॉल कर सकते हैं। और इस तरीके से अगर आप विंडो को इंस्टॉल करते हैं तो विंडोज़ सक्सेसफुली इंस्टॉल होने के बाद चाहे आप अपडेट करिए या ऑनलाइन कुछ भी करिए, आपका विंडो एक्टिवेट नहीं मांगेगा। क्योंकि जो मैं इस video में बताने जा रहा हूँ बिल्कुल ये ओरिजिनल विंडोज है और ये बिल्कुल जेन्युइन है। कोई भी थर्ड पार्टी ऐप या किसी पायरेटेड की का इस्तेमाल नहीं करूंगा मैं। बिल्कुल ओरिजिनल माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिशियल जो तरीका होता है उस तरीके से मैं आपको जो विंडोज को इंस्टॉल करके बताऊंगा और आप बिल्कुल फ्री में जो है एक लाइसेंस विंडोज का आनंद ले सकते हैं। तो अगर आपको भी जो है विंडोज का लाइसेंस कैसे आपको जो है फ्री में जो है इंस्टॉल करना है, कैसे उसको एक्टिवेट वगैरह क्या सारा प्रोसीजर है, इसकी सारी जानकारी आपको जाननी है शुरू से लेकर अंत तक। तो इस video में भी आपको रुकना पड़ेगा शुरू से लेकर अंत तक, बिना video स्किप किए देखिए, जिससे आपको एक एक जानकारी आपको मिल पाए और आप जान पाए, समझ पाए कि कैसे हम जो है बिल्कुल फ्री में जो है विंडोज को कैसे हम लाइसेंस कर सकते हैं। तो video के स्टार्टिंग में हमने आपको बता दिया है कि यहाँ पे हम आपको विंडोज़ को लाइसेंस कैसे एक्टिवेट करना है, बिल्कुल ओरिजिनल तरीका बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले आप जान लीजिए कि यहाँ पे मेरा एचपी कंपनी का लैपटॉप है और एचपी पवेलियन जी सीरीज का ये मॉडल है। और ये आपको विंडोज़ लाइसेंस करने के लिए सबसे पहले आपको विंडोज इंस्टॉल करने का प्रोसेस आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो यहाँ पे विंडोज इंस्टॉल करने का मतलब ये नहीं कि आपके पास बस बूटेबल पेन ड्राइव हो और आईएसओ फाइल किसी भी वेबसाइट से आपने डाउनलोड किया हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको जो आईएसओ फाइल डाउनलोड करनी है वो माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करनी है, क्योंकि तभी ये सारा स्टेप काम करेगा। बिल्कुल ओरिजिनल तरीका बता रहा हूँ, तो ओरिजिनल ही आपको फॉलो करना पड़ेगा। मेरे पास जो आईएसओ फाइल है माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से हमने डाउनलोड की है, उसके बाद इस पेन ड्राइव में उस आईएसओ फाइल को बूटेबल बनाया है। ये जानकारी अगर आपको जानना है तो इसकी video पहले बना चुका हूँ, ऊपर आई बटन पर उसका लिंक मैं दे दूंगा। तो आप भी ये पहले कंफर्म हो जाएगा कि आपके पास जो आईएसओ फाइल हो वो माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड की गई हो, और फिर उसके बाद बूटेबल बनाइएगा। आपका जिस कंपनी का लैपटॉप होगा, एचपी, डेल या किसी भी कंपनी का हो, उसको बूट कराइएगा। फिर इस तरह से स्टेप वगैरह आपका आएगा, फिर यहाँ पे नेक्स्ट कीजिएगा, फिर इंस्टॉल now पे क्लिक कीजिएगा। ये विंडो इंस्टॉल करते समय कैसे इसको करना है ये मैं आपको बता रहा हूँ तरीका। अब यहाँ पे देखिए एक्टिवेट विंडोज का एक मैसेज आ चुका है। अब देखिए ये मैसेज तभी आएगा जब आपके पास माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड की गई आईएसओ फाइल की बूटेबल पेन ड्राइव में जो है वो सॉफ्टवेयर हो। अगर आपने जो है आईएसओ फाइल डाउनलोड की ऑफिशियल वेबसाइट से और आप यहाँ तक स्टेप आए हैं लेकिन ये ऑप्शन नहीं आ रहा है, ये स्किप हो जा रहा है ऑटोमेटिक, इसके आगे का ऑप्शन आ रहा है, तो मतलब आपके लैपटॉप में जो विंडोज पढ़ के मिली थी कंपनी की तरफ से उसकी प्रोडक्ट की जो है लैपटॉप के मदरबोर्ड में सेव है, जिससे वो ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया है कि और ये ऑप्शन नहीं आ रहा है, ये ऑप्शन स्किप हो जा रहा है, इसके आगे का ऑप्शन आ रहा है। और जिसके में ये ऑप्शन आ रहा है तो उसको कैसे यहाँ पे वो की डालनी है या क्या करना है, तो यहीं पे सारा गेम है। तो जिसके में ऑप्शन नहीं आ रहा उसको मैंने बता दिया है, और जिसके में ऑप्शन आ रहा है उसको क्या करना है, आप अपने लैपटॉप के बैक साइड देखिएगा, इस तरह से कोई स्टिकर चिपका होगा आपके पे। यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा है विंडोज सेवन होम बेसिस और यहाँ पे प्रोडक्ट की लिखी हुई है। ये प्रोडक्ट की है जे eight six W V से लेके यहाँ C eight nine C three तक का ये हमारी प्रोडक्ट की है। तो इस प्रोडक्ट की को नोट करना है और नोट करके यहाँ पे प्रोडक्ट की यहाँ पे मांग रहा है, देखिए यहाँ पे इंटर प्रोडक्ट की यहाँ पे हमें फिल करना है। अब बहुत लोग कहेंगे यहाँ पे जो है विंडोज सेवन लिखा हुआ है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हम कई लैपटॉप में जो है इस प्रोडक्ट की को जो है मतलब इस प्रोडक्ट की को नहीं, अलग अलग लैपटॉप जो आया है उसकी प्रोडक्ट की उसी लैपटॉप में विंडो टेन में इंस्टॉल करके देख चुके हैं, कोई भी दिक्कत नहीं हुई है। इसके बाद ही मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो आप भी इसी तरीके से प्रोडक्ट की नोट कर लीजिएगा। स्टिकर हो सकता है वहाँ पे आप में जो है यहाँ पे जैसे विंडोज सेवन होम बेसिस लिखा हुआ है तो वहाँ पे हो सकता है प्रो हो या कोई और हो, जो भी होगा उससे मतलब नहीं है। प्रोडक्ट की आप नोट कर लीजिएगा। उसके बाद प्रोडक्ट की यहाँ पे एंटर कर लेते हैं हम। फिर इसके आगे का हम ऑप्शन आपको बताते हैं क्या करना है। तो सबसे पहले प्रोडक्ट की हम यहाँ पे फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने अपनी प्रोडक्ट की इंटर कर ली है। इसके बाद नेक्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ पे हाईलाइट हो गया है, तो यहाँ पे नेक्स्ट कर देते हैं। थोड़ा सा वेट करिएगा। और यहाँ पे जिसके पास प्रोडक्ट की नहीं है वो बिना प्रोडक्ट की के भी आगे बढ़ सकता है, I don't have product key पे क्लिक करके। लेकिन जो यहाँ पे हम स्टेप बता रहे हैं वो विंडो को जेन्युइन करने के लिए बता रहे हैं, ओरिजिनल विंडो कैसे इंस्टॉल करते हैं उसका तरीका बता रहे हैं। तो आपको यहाँ पे प्रोडक्ट की डालनी ही पड़ेगी। तो देखिए अब यहाँ पे नेक्स्ट करने के बाद ये ऑप्शन आ चुका है। तो किसी किसी में हो सकता है ये ऑप्शन ना आके वहाँ पे विंडोज का वर्जन जो होता है, जैसे कि होम बेसिस होता है, होम होता है, प्रो होता है, वो सारा ऑप्शन आए। तो वो अगर ऑप्शन आता है तो आपकी प्रोडक्ट की जो भी रही होगी, जैसे हमारी प्रोडक्ट की के ऊपर लिखा था विंडोज सेवन होम बेसिस, तो यहाँ पे होम का भी ऑप्शन अगर आता तो हम उसको भी सिलेक्ट कर लेते। लेकिन ऑटोमेटिक प्रोडक्ट की ने ये डिटेक्ट कर लिया कि प्रोडक्ट की कौन से वर्जन का है, तो इसलिए वो ऑप्शन ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो चुका है। अब कैसे सिलेक्ट हुआ है वो जब विंडो इंस्टॉल हो जाएगा मैं एक बार आपको चेक कराऊंगा कि होम कैसे सिलेक्ट हुआ। देखिए विंडो इंस्टॉलेशन करने के बाद यहाँ पे आके हमारा जो है रीजन सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन मांग रहा है, तो यहाँ पे हम इंडिया सेलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद यस कर देंगे। अब कीबोर्ड का लेआउट भी सिलेक्ट करने के लिए तो यहाँ से इंग्लिश इंडिया पे करके यस करेंगे। अगर एक और लेआउट चाहिए तो ठीक है, नहीं तो अदरवाइज यहाँ से एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो स्किप हमने कर दिया है। तो यहाँ पे विंडोज़ हमारी रेडी होके ऑन हो गया है। और तो यहाँ पे डेस्कटॉप पे दिस पीसी वगैरह का आइकन हम शो करा लेते हैं। इसके बाद हम आपको चेक कराएंगे कि यहाँ पे जो है हमने जो बताया था कि आपसे होम जो है सिलेक्ट हो गया ऑटोमेटिक की डालने के बाद, कहाँ पे वो शो करेगा। तो जैसे कि डेस्कटॉप पे सारे आइकन हमने शो करा लिए, थोड़ा सा हम जूम करके आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे दिस पीसी हमारा देख सकते हैं, दिस पीसी पे राइट क्लिक करेंगे प्रॉपर्टीज आएगा। तो प्रॉपर्टी जैसे ही खुलता है इसको हम थोड़ा सा पास ले आते हैं। यहाँ पे देखेंगे थोड़ा सा नीचे अगर करेंगे तो यहाँ पे देखिए विंडो 10 एंड होम यहाँ पे लिखा हुआ है। तो विंडो 10 होम यहाँ पे ऑटोमेटिक ये वर्जन कैसे सिलेक्ट हुआ, क्योंकि हमारा जो की था विंडो होम का था, तो इसीलिए की जो है ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया है। तो इसी तरह से जिस वर्जन का आपका की रहेगा वो डिटेक्ट कर लेगा। तो इसी तरह से आप भी अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में जो विंडोज को बिल्कुल फ्री में जो है जेन्युइन विंडोज को इंस्टॉल कर सकते हैं। फिर उसको चाहे जितनी बार आप अपडेट करिए, कहीं भी एक्टिवेट वगैरह का ऑप्शन नहीं मांगेगा। बिल्कुल एक जेन्युइन विंडोज जैसे आप नई परचेज करते हैं उसी तरीके के ये काम करेगा।
अधिकतर अब जो लैपटॉप आते हैं ओएस इनबिल्ट आते हैं, तो उसमें क्या होता है, कोई स्टिकर नहीं चिपका होता। जो लैपटॉप का मदरबोर्ड होता है उसमें बायोस में उस प्रोडक्ट की को सेव करके दिया जाता है, जिससे जब भी आप विंडो इंस्टॉल करें, जहां पे हमने प्रोडक्ट की फिल किया था वहां पे वो ऑप्शन फिर नहीं आता, ऑटोमेटिक प्रोडक्ट की डिटेक्ट कर लेता है और आगे ऑप्शन बढ़ जाता है। और जिस लैपटॉप में प्रोडक्ट की इंटर करने का ऑप्शन आ रहा है तो उसमें आपको प्रोडक्ट की जो है आपको डालनी पड़ेगी। प्रोडक्ट की कैसे आपको ढूंढना वो मैंने बता दिया। लैपटॉप के पीछे स्टिकर चिपका होता है, कंपनी की तरफ से दिया होता है, तो ये प्रोडक्ट की होती है। इसको आप निकाल के आप वहाँ पे प्रोडक्ट की इंटर कर सकते हैं। फिर जब विंडोज़ आपकी रेडी होगी तो विंडोज़ एकदम जेन्युइन हो जाएगी, ओरिजिनल विंडोज़ हो जाएगी। किसी भी थर्ड पार्टी का एप्लीकेशन का यूज नहीं करना पड़ेगा विंडोज़ को एक्टिवेट करने के लिए। इसके बाद विंडो रेडी होने के बाद आप इंटरनेट कनेक्शन कनेक्ट कर लीजिएगा, जो भी ड्राइवर की रिक्वायरमेंट होगी वो ऑटोमेटिक सर्च करके इंस्टॉल कर देगा। फिर आप एक ओरिजिनल विंडोज़ का आनंद बहुत ही आराम से लीजिए बिना एक रुपये खर्चा किए। तो आई होप आपको इस video में दी गई जानकारी से कुछ ना कुछ जानकारी जरूर काम आई होगी और इस video से आपको काफ़ी सारी मदद मिली है या नहीं मिली है, या अगर आपका कोई क्वेश्चन है या सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके साथ अगर video पसंद आई तो लाइक करिए और video को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ऑल क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।